Hello guys, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल BAMS lectures में। तो जैसे कि आपको पता है कि हम Guna vigyaniya पढ़ रहे थे, तो आज हम इसके लास्ट पार्ट को डिस्कस करेंगे, जिसमें हम लास्ट क्लास में परादि गुण हमने स्टार्ट किया था, जिसमें हमने युक्ति तक पढ़ लिया था, परत्व, अपरत्व और युक्ति। अब हम संख्या से स्टार्ट करते हैं। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले देखिए संख्या। तो संख्या स्याद गणितम, अर्थात गणित को क्या बोलते हैं, संख्या बोलते हैं। तो ये बहुत बेसिक सा डेफिनेशन है संख्या का। संख्या का मतलब क्या बताया गया है, गणित। एक, दो, तीन आदि व्यवहार के हेतु को क्या बोलते हैं, संख्या बोलते हैं। तो ये डेफिनेशन आप याद रखिएगा। एक, दो, तीन आदि व्यवहार के हेतु को संख्या कहते हैं। नौ कारण द्रव्यों में संख्या रहती है। इसके बाद देखिए चिकित्सकीय महत्व, इसके बारे में क्या बताया गया है कि जैसे संख्या है तो इसका क्या चिकित्सकीय महत्व होगा, तो व्याधि के विविध प्रकार के संप्राप्ति भेदों में संख्या संप्राप्ति का भी अपना महत्व है। तो जब आप आगे चल के रोग निदान में संप्राप्ति पढ़ेंगे, संप्राप्ति का मतलब आप एक तरीके से उसका पूरा मतलब, अ, व्याधि जब जहां से स्टार्ट हुई है और जहां तक एंड हुई है उसके बीच में क्या-क्या हुआ है। जैसे कोई डिसीज हुई तो पहले आपको क्या सिम्टम दिखाई दिए, पूरे साइन एंड सिम्टम से लेकर के आपने एंड में कहाँ तक अभी वो प्रेजेंट कंडीशन उसकी कैसी है, उसको हम संप्राप्ति कहते हैं। ठीक है, तो संप्राप्ति के भेद बताए गए हैं, आचार्य चरक ने संप्राप्ति के भेद बताए हैं, अलग-अलग आचार्यों ने अलग-अलग संप्राप्ति के भेद बताए हैं। तो उसमें से एक भेद बताया गया है संख्या संप्राप्ति। तो इसका क्या अर्थ है, इसका उदाहरण देखिए। जैसे कास के पांच भेद हैं, श्वास के पांच भेद हैं, प्रमेह के बीस भेद हैं। तो ये जो संख्या है ये भी तो संख्या ही है ना, तो ये इसके लिए हमें संख्या संप्राप्ति की जरूरत है। अगर संख्या संप्राप्ति नहीं होगी तो आप कैसे डिफाइन करेंगे कि कितने भेद हैं, मतलब एक नंबर तो हमें चाहिए ना, तो वो आधार संख्या है। उसके बाद देखिए संयोग की बात करी गई है, तो द्रव्यों का आपस में मिलना क्या कहलाता है, संयोग कहलाता है। तो ये भी हमें वर्ड से समझ आ रहा है, संयोग मतलब क्या होता है, द्रव्यों का आपस में मिलना। अब देखिए यह संयोग तीन प्रकार का होता है, द्वंद्व कर्मज, सर्वकर्मज और एक कर्मज। तो ये आप ऐसे याद रखिएगा कि द्व-, द्वंद्व कर्मज, सर्वकर्मज और एक कर्मज। ठीक है, तो सबसे पहले देखिए द्वंद्व कर्मज संयोग क्या होता है। तो द्वंद्व कर्मज संयोग वह संयोग है जिसमें दो द्रव्य आपस में मिलते हैं और दोनों ही कैसे होते हैं, क्रियाशील होते हैं। मतलब दो ऐसे द्रव्य आपस में मिल रहे हैं जो कैसे हैं, क्रियाशील हैं। उदाहरण देखिए, जब दो भेड़ आपस में लड़ते हैं तब उनके संयोग को द्वंद, अ, द्वंद्व कर्मज संयोग कहते हैं। इसमें वही बता रहे हैं कि अगर दो मूविंग पार्टिकल्स आपस में मिलते हैं तो उन्हें हम क्या बोलते हैं, संयोग बोलते हैं। जिस प्रकार शुक्र और आर्तव का बीज वाहिनी, बीज वाहिनी अर्थात जो अपनी फैलोपियन ट्यूब्स होती हैं उनको बीज वाहिनी बोला गया है। तो शुक्र और आर्तव का बीज वाहिनी में आकर के मिलना जो है वो ही इसका द्वंद्व कर्मज का एक एग्जाम्पल है। इसके बाद देखिए सर्वकर्मज संयोग।
<coughs> सॉरी सर्वकर सर्वकर्म संयोग में देखिए, सर्वकर्मज संयोग वह संयोग है जिसमें दो से अधिक द्रव्य आपस में मिलते हैं। इसमें सभी द्रव्य कैसे होते हैं? क्रियाशील होते हैं। तो जिसमें सभी पार्टिकल्स क्रियाशील हैं और आपस में आकर मिल रहे हैं, उसे हम क्या बोलते हैं? सर्वकर्मज संयोग बोलते हैं। तो देखिए, जैसे महाभूतों के संयोग से जो से द्रव्य की निर्मित, तो पाँच महाभूत होते हैं, सभी का आपस में संयोग होता है और सभी कैसे हैं? चल हैं, है ना। तो उनको, उनके संयोग को क्या बोला गया है? उन, उनको भी संयोग बोला गया है, ठीक है। उसके बाद लास्ट क्या आता है? एक कर्मज संयोग। तो देखिए, एक कर्मज संयोग के बारे में क्या बोला गया है? एक कर्मज संयोग का अर्थ है एक द्रव्य क्रियाशील हो और अन्य द्रव्य जो है वह क्रियाहीन हो। नाम से ही समझ आ रहा है, एक कर्मज अर्थात केवल एक ही ऑब्जेक्ट क्या कर रहा होगा, मूव कर रहा होगा। इसका अप्लाइड एस्पेक्ट देखिए कि स्थिर वृक्ष पर कौए का आकर कर बैठना, तो इसमें क्या है, वृक्ष स्थिर है और कौआ कैसा है, चल है, तो यह एक कर्मज संयोग का उदाहरण है। स्थिर दोष के साथ क्रियाशील दोष का संयोग, यह भी एक कर्मज संयोग का एग्जाम्पल है। इसके बाद देखिए, इसके, इसके बाद देखिए विभाग, ठीक है। तो विभाग में देखिए क्या बात कही गई है। सबसे पहले वस्तु को अलग-अलग करना विभाग कहलाता है, है ना। तो विभाग के हमें नाम से ही समझ आ रहा है कि विभाग का अर्थ क्या होता है, वस्तु को अलग-अलग करना। वस्तु को एक-एक करके विभक्त करना विभाग कहलाता है, है ना। संयोग के विरोधी गुण को क्या बोलते हैं, विभाग कहते हैं। संयोग मतलब जुड़ना और विभाग मतलब अलग-अलग हो जाना। इसके बाद देखिए, अर्थात किसी संयोग में एक-एक वस्तु कितनी मात्रा में है यह जानना भी विभाग कहलाता है, ठीक है। तो चाहे, अ, मतलब किसी भी प्रकार से आप इसका डेफिनेशन बता सकते हैं। उसके बाद देखिए विभाग, तो विभाग के भी तीन प्रकार बताए गए हैं, द्वंद्व कर्मज, सर्वकर्मज और एक कर्मज। सबसे पहले देखिए द्वंद्व कर्मज विभाग के बारे में क्या बताया गया है। तो द्वंद्व कर्मज विभाग वह विभाग है जिसमें दो द्रव्य एक दूसरे से अलग होते हैं, इसमें दोनों द्रव्य क्रियाशील होते हैं। तो जब दो द्रव्य अलग-अलग हों और दोनों ही क्रियाशील हों तो उनको क्या बोलेंगे, द्वंद्व कर्मज विभाग बोलेंगे, ठीक है। तो मतलब दो संयोग और विभाग दोनों में जो है क्लासिफिकेशन सेम है, तो आप याद रखिएगा। दो भेड़ों का आपस में अलग-अलग होना यह कैसा है, द्वंद्व कर्मज विभाग है। इसके बाद देखिए सर्वकर्मज विभाग, तो सर्व सर्वकर्मज विभाग वह विभाग है, वह विभाग है जिसमें दो या दो से अधिक द्रव्य आपस में विभक्त होते हैं। इसमें सभी द्रव्य कैसे होते हैं, क्रियाशील। तो क्रियाशील दोनों में है, पर उसमें संयोग की जगह क्या हो रहा है, विभाग हो रहा है, ठीक है। उदाहरण देखिए, संपूर्ण मांस का परस्पर अलग होना, है ना। द्रव्यों का नाश होने पर भी सभी महाभूतों का अलग-अलग होना क्या है, सर्वकर्मज विभाग का उदाहरण है। इसके बाद देखिए एक कर्मज विभाग। एक कर्मज विभाग वह विभाग है जिसमें एक क्रियाशील द्रव्य अन्य क्रियाहीन द्रव्यों से अलग होता है। तो ये भी सेम डेफिनेशन है, केवल संयोग की जगह किसका वर्ड यूज किया गया है, विभाग का। जैसे स्थिर वृक्ष से कौवे का उड़ जाना, तो ये कैसा है, एक कर्मज विभाग। उसी प्रकार संप्राप्ति विघटन के कारण स्थिर दोष से दोष का अलग हो जाना, ठीक है। इसके बाद देखिए संयोग का नाश करने वाले गुण को क्या बोलते हैं, विभाग बोलते हैं, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है कि जब वो दोनों एक दूसरे के क्या है, परस्पर विरोधी हैं। इसके बाद देखिए इसके अप्लाइड एस्पेक्ट में क्या बात करी जा रही है कि दोष दूष्य के वियोग से ज्ञान के ज्ञान से ही चिकित्सा की सफलता का ज्ञान होता है। तो किस प्रकार से, तो जैसे देखिए अगर दोषों का संबंध रहेगा धातुओं से तब तक व्याधि रहेगी, और जैसे जैसे वो जो संबंध है तो टूटता जाएगा, वैसे वैसे जैसे जैसे उसका विभाग होगा वैसे वैसे धीरे धीरे व्याधियों का नाश होगा। इसका जैसे देखिए उदाहरण बहुत इजी वे में मैं आपको बताती हूँ। जैसे ज्वर होता है तो इतना आपको पता होगा कि ज्वर पित्त दोष प्रधान के कारण होता है। तो जब तक पित्त दोष रस धातु से स्वेद व स्रोतसों को ब्लॉक करे रहेगा तब तक ज्वर नहीं खत्म होगा। तो जब तक दोष का दुष्य से संबंध रहेगा जब तक वो व्याधि खत्म नहीं होगी, और जैसे ही दोष और दुष्य का विभाग होगा तुरंत ही जो है ज्वर में आपको राहत मिल जाएगी, ठीक है। उसी प्रकार दूसरा एग्जाम्पल देखिए, औषधि की पूर्ण मात्रा देने के स्थान पर कई समय उसे विभक्त मात्रा में दिया जाता है, है ना। उसके बाद सेवेंथ देखिए पृथकत्व। पृथकत्व के बारे में क्या बताया गया है कि व्यक्तित्व विशेषता दर्शाने वाले गुण को पृथकत्व कहते हैं। पृथकत्व में कोई संयोग नहीं होता, कोई विभाग, इसमें केवल लक्षणों में भिन्नता होती है, है ना। इसमें कोई संयोग नहीं होता है, केवल लक्षणों में भिन्नता होती है। अभी इसके एग्जाम्पल में आएगा, जैसे मान लीजिए कोई सब्सटेंस है लेकिन उसमें अलग अलग प्रॉपर्टीज हैं, तो वो क्या कहलाएगा, पृथकत्व कहलाएगा, है ना। एक बॉटल है वो सॉलिड है, ये उसकी एक प्रॉपर्टी है, उसका कलर ब्लू है, ये उसकी दूसरी प्रॉपर्टी है। तो सॉलिड और कलर ब्लू ये दो अलग अलग प्रॉपर्टीज हैं, तो ये पृथकत्व के एक एग्जाम्पल में आप बता सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए पृथकत्व के भी तीन भेद बताए गए हैं, असंयोग, वैलक्षण और अनेकता। अब हम देखते हैं इन तीनों का क्या है। तो संयोग के भेद थे, विभाग के भेद थे, और अब देखिए पृथकत्व के भेद हैं। तो ये भेद जिसके जिसके भी हैं आपको याद करने पड़ेंगे कि असंयोग पृथकत्व किसे बोला गया है। देखिए नो यूनियन is possible, जिन दो वस्तुओं का कभी संयोग नहीं हो ही ना सके उसे क्या बोलते हैं, असंयोग पृथकत्व कहते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि जिनका कभी भी मिलन नहीं हो सकता है, जैसे मेरु पर्वत और हिमालय पर्वत का पृथकत्व है, है ना। तो दो पर्वत आपस में दूर दूर हैं, तो उनका जो है असंयोग पृथकत्व, मतलब कभी भी उनका संयोग नहीं हो सकता है। दूसरा देखिए वैलक्षण्य पृथकत्व।
विजातीय द्रव्य जिनमें लक्षणों की असमानता होती है उनके पृथकत्व को वैलक्षण पृथकत्व कहते हैं। विजातीय द्रव्य जिनके लक्षणों की असमानता होती है, है ना, मतलब एक तो वो विजातीय हैं, है ना, और उनके लक्षणों में भी असमानता है, मतलब दोनों चीजें अलग अलग हैं। एक तो वो हैं ही अलग और उनके लक्षण भी अलग हैं। जैसे दो लोग अलग हैं और उनके व्यवहार भी बिल्कुल अलग हैं, तो दोनों ही चीजें अलग हैं, तो उसको क्या बोलेंगे? वैलक्षण्य पृथकत्व। उदाहरण, महिष वराह आदि का पृथकत्व। महिष अर्थात भैंस और वराह अर्थात सुअर, तो ये दोनों आपस में अलग अलग है ना, उनकी कहीं से प्रॉपर्टीज मैच, मैच, मतलब मैच होती हैं और ना ही कहीं से भी उनका जो है बॉडीली स्ट्रक्चर मैच होता है। उसी प्रकार पामा की द्रद्दू से पृथकत्व, है ना, dadru is a skin disorder and pama is also a skin disorder, लेकिन दोनों में अलग बिल्कुल उसके साइन एंड सिम्टम्स एकदम अलग हैं और सारी चीजें बिल्कुल अलग हैं। तो ये वैलक्षण्य पृथकत्व, लक्षणों के कारण से जिनमें भिन्नता आ रही है वो क्या है? वैलक्षण्य पृथकत्व। असंयोग पृथकत्व अर्थात जिनका कभी संयोग नहीं हो सकता उनके कारण उन्हें पृथकत्व आ रहा है, वो है असंयोग पृथकत्व। इसके बाद तीसरा देखिए, अनेकता रूप पृथकत्व, अर्थात समान जाति वाले द्रव्यों में भी विविध रूप होते हैं, उन्हें उन उनके पृथकत्व को अनेकता रूप पृथकत्व कहते हैं। ठीक है, समान जाति वालों में भी पृथकत्व होता है, ये तो हमें पता ही है। We all are humans but we all are having different characteristic features. तो वही बात है कि हम एक ही जाति के हैं पर फिर भी हमें क्या है, पृथकत्व है। ठीक है, एक ही जाति की मांस वर्ण आदि के आधार पर अन्य मांस से पृथक होती है, ऐसी पृथकता को अनेकता रूप पृथकत्व कहते हैं। ठीक है, अनेकता रूप पृथकत्व, वैलक्षण्य पृथकत्व और असंयोग पृथकत्व, संयोग और विपाक का क्लासिफिकेशन और पृथकत्व का क्लासिफिकेशन। इसके बाद इसका चिकित्सकीय महत्व देखिए, उसके बारे में बात की गई है कि व्याधि के सापेक्ष निदान में पृथकत्व का प्रयोग किया जाता है। सापेक्ष निदान का अर्थ होता है डिफरेंशियल डायग्नोसिस। ठीक है, सापेक्ष निदान एक तरीके से हम प्रत्यक्ष भी कह सकते हैं और, और इसको डिफरेंशियल डायग्नोसिस कहेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। जैसे कि आ, हमारी संधियों में अगर कोई डिसीज है तो वो संधिवात भी हो सकता है, आमवात भी हो सकता है, वातरक्त भी हो सकता है। तो किस प्रकार से आमवात संधिवात से अलग है, किस, क्योंकि साइन एंड सिम्टम्स तो सेम है, बस किस प्रकार एक व्याधि को हम दूसरे व्याधि से डिफ्रेंशिएट करेंगे, what is the differential diagnosis, वो हमें पृथकत्व से पता चलता है। तो यह इसका चिकित्सकीय महत्व है। इसके बाद देखिए आठवां है परिभाषा। परिभाषा में क्या बात आ जाएगी, परिमाणम पुनर्मानम, अर्थात मान को परिमाण कहते हैं। तो बेसिकली जो भी हम मेजरमेंट की बात करते हैं वो परिमाण के अंतर्गत आता है। प्रस्थ, आढ़क, तुला आदि व्यवहार को क्या बोलते हैं, मान बोलते हैं। चरक संहिता में मान के दो भेद माने गए हैं, कालिंग मान और मागध मान। ठीक है, तो ये अच्छे से आप रसशास्त्र जब पढ़ेंगे तब उसमें आएगा मान प्रकरण में कि कालिंग मान और मागध मान। तो मतलब ये दो तरीके से अर्ली मेथड्स ऑफ क्लासिफिकेशन के बारे में बताया गया है।
ठीक है, तो ये जो मान का क्लासिफिकेशन टेबल है आप ये याद कर सकते हैं कि मान को अलग अलग तरीके से बताया गया है। देखिए, एक तो कालिंग मान और मागध मान, दूसरा है अणु, दीर्घ, महत और ह्रस्व, और तीसरा है पौत, ध्रुव्य और पायमान। तो ये तीनों ही क्लासिफिकेशन है मान के, पर इनका आपस में ऐसा कोई खास कनेक्शन नहीं है, अलग अलग हैं तीनों और तीनों ही मान के क्लासिफिकेशन में माने गए हैं। ठीक है, तो देखिए इसके चिकित्सकीय महत्व में क्या बात करी गई है, तो आपको पता ही है कि कोई भी औषधि अगर हम देते हैं तो उसका हम एक निश्चित मात्रा में ही हम उसे देते हैं, है ना। अगर हम उसकी निश्चित मात्रा से ऊपर मात्रा में देंगे तो इट कैन बी फैटल, है ना। इसीलिए हर औषधि की फैटल डोज, फैटल डोज होती है, है ना। उसके बाद देखिए, परिणाम से आहार और औषधि मात्रा का निर्धारण करना सुविधाजनक है, है ना, कि कितना आपको खाना है, एक कटोरी दाल खानी है, एक कटोरी, तो एक मान होना बहुत जरूरी है। उसके बाद नवा देखिए संस्कार, तो आपने ये श्लोक याद किया होगा, संस्कारों ही गुणांतराधानम उच्यते। अगर नहीं आते तो आप याद कर लीजिए, बार बार आएगा कि डैश ही गुणांतराधानम उच्यते, तो आपको बताना पड़ेगा संस्कारों ही गुणांतराधानम उच्यते, मतलब जिस प्रॉपर्टी से किसी सब्सटेंस का गुणांतराधान किया जाता है, जैसे कि नॉर्मल दाल आपने बनाई, उसमें आपने दाल का छौंका लगा दिया, तो क्या करा, उसके गुणों को इन्हेंस कर दिया, उसकी क्वालिटी को और बढ़ा दिया, उसको हम संस्कार बोलते हैं। संस्कार की ये डेफिनेशन कभी नहीं बदलेगी, हमेशा याद रखिएगा, चरक विमान स्थान अध्याय एक की है, संस्कारों ही गुणांतराधानम उच्यते। अब इसमें क्या क्या आता है, ते गुणास्तोय अग्नि सन्निकर्ष शौच मंथ देश काल वासना भावना आदि भी काल प्रकर्ष भाजनादिभिश्च अधीयते धीयन्ते। तो ये आप याद करेंगे तो आपको रसशास्त्र में बहुत फायदा होगा कि क्या क्या जो है इसके अंतर्गत लिया जाता है। ठीक है, अगर आपको अभी नहीं भी याद करने का मन है तो एक बार रीड जरूर करिएगा कि क्या क्या जो है इसके अंतर्गत आता है संस्कार, मतलब ये वो टूल्स हैं जिनके थ्रू आप संस्कार करते हैं। जैसे कि अगर हम तोय की बात करें तो जल, काफी सारी चीजों को जल को सीधे सीधे जल के जल से संस्कार किया जाता है, जैसे कि मूंग, अगर आप स्प्राउट्स बनाते हैं तो उसमें आप जल से सन, उसका सन्निकर्ष कराते हैं। अग्नि सन्निकर्ष, आप जब भोजन पकाते हैं तो आप उसका अग्नि सन्निकर्ष करा करके उसके गुणों में परिवर्तन लाते हैं। तो इस प्रकार से ये अलग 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 तरीके बताए गए हैं जिनसे आप गुण अंतराधान करा सकते हैं। ठीक है, संस्कार करण को कहा गया है। ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा, संस्कारः करणम मतम। ठीक है, किसी क्रिया द्वारा गुणों के गुणों में परिवर्तन लाना संस्कार कहा गया है। ठीक है, इसके बाद देखिए संस्कार के भेद के बारे में बताया गया है। तो संस्कार के तीन भेद बताए गए हैं, वेद, भावना और इस, स्थिति, स्थिति स्थापकत्व। तो इतना डिटेल में आपको नहीं पढ़ने की जरूरत है संस्कार के भेद। चिकित्सकीय महत्व इसका देखिए, कषाय कल्पना रूपी संस्कार में औषधि के गुणों में परिवर्तन लाया जा सकता है। कषाय कल्पना जो, कषाय कल्पना जो है उनसे औषधि के गुणों में परिवर्तन ला सकता। कषाय कल्पना, पंचविध कषाय कल्पना आप पढ़ेंगे चरक में, आपने पढ़ा भी होगा, कषाय कल्पना ये आपके उसमें है। षड षड विरेचन आशय में स्टार्टिंग में आपके दिया हुआ है कि पंचविध कषाय कल्पना। अगर आप में से किसी को भी पंचविध कषाय कल्पना के बारे में पता है तो कमेंट्स करके जरूर बताइए कि पंचविध कषाय कल्पना के अंदर आचार्य चरक ने क्या क्या लिया है, ठीक है। उसके बाद देखिए, द्रव्य की कार्यकारिता को बढ़ाने के लिए भावना रूपी संस्कार का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद लास्ट परादि गुण के बारे में बात करते हैं जो कि है अभ्यास। तो देखिए, किसी भाव पदार्थ का बार बार पालन करना अभ्यास कहलाता है। शीलनम सतत क्रिया है ना, शीलन और सतत क्रिया अभ्यास के पर्याय हैं। तो ये आप याद रखिएगा कि शीलन और सतत क्रिया किसके पर्याय हैं, अभ्यास के। चाहे अभ्यास के बारे में लिखने को आए, चाहे शीलन के, या फिर सतत क्रिया के, आपको पता होना चाहिए कि वो अभ्यास के बारे में ही पूछ रहे हैं। इसके बाद देखिए, इसके चिकित्सकीय महत्व में पूछा बताया गया है कि पथ्य अपथ्य निर्धारण करने के लिए अभ्यास गुण का प्रयोग किया जाता है। पथ्य अपथ्य निर्धारण के लिए भी जो है अभ्यास का प्रयोग किया जाता है। जैसे अगर किसी कहते हैं कि किसी व्यक्ति को अगर विष बचपन से साथ में है तो वह उसके लिए आ, साथ में ही होगा, लेकिन अगर किसी और व्यक्ति को हम विष देंगे तो उसके लिए वही चीज़ असाथ में हो जाती है। तो वही बात यहाँ पर बताई गई कि पथ्य अपथ्य, किस व्यक्ति के लिए क्या पथ्य है, क्या उसके लिए हितकारी है और क्या उसके लिए अहितकारी, वो हर पर्सन टू पर्सन डिफर करता है। तो कि उस व्यक्ति को किस चीज़ का अभ्यास है उस पर ये बात डिपेंड करती है, इसीलिए पथ्य अपथ्य का निर्धारण करने के लिए जो है अभ्यास गुण का प्रयोग किया जाता है। तो इस प्रकार से आज हमारा जो है गुण चैप्टर खत्म होता है। इसके बाद हम नेक्स्ट चैप्टर के बारे में बात करेंगे। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं उसको सॉल्व करने का पूरा प्रयास करूंगी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो please like, share and subscribe my video and press the bell icon for latest updates. Thank you so much.